योद्धा वो नहीं होते जो हमेशा जीतते हैं, बल्कि योद्धा तो वो होते हैं जो हमेशा लड़ते हैं। इसीलिए कभी हार मत मानो, हमेशा मेहनत करते रहो। आज अगर हार है तो कल जीत भी मिलेगी, लेकिन हो सकता है कि पहली बार में हार का सामना आपको थोड़ा मुश्किल लगे, लेकिन याद रखना, पहली बार में सब कुछ ही मुश्किल लगता है। एक इंसान जो खुद पर विजय प्राप्त करता है वो उस इंसान से भी ज़्यादा बड़ा होता है जो किसी युद्ध में हजारों पर विजय प्राप्त कर चुका हो, क्योंकि जो इंसान खुद पर विजय प्राप्त करता है वही पूरी दुनिया पर राज कर सकता है। बार बार जीतने वाला जब जीतता है तो सुर्खियां बनती है, लेकिन जब बार बार हारने वाला जीतता है तो इतिहास बनता है। परवाह मत करो उनकी जो तुमको देते हैं आज ताना, झुका देना कदमों में उनको जब आए तुम्हारा जमाना। फिलहाल मेहनत जारी है मेरी, इसीलिए थोड़ा मौन हूँ। जो जानते नहीं मुझे जानकर भी, उनका तो वक्त बताएगा कि मैं कौन हूँ। माना कि मेरे सपने औकात से ज़्यादा बड़े हैं, लेकिन उन्हें पाने के लिए हम भी जिद पर अड़े हैं। तकदीर के खेल से कभी निराश नहीं होते, ज़िंदगी में कभी भी उदास नहीं होते। क्यों भरोसा करते हो हाथ की लकीरों पर, तकदीर तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते। हर सफल इंसान में यह एक खासियत ज़रूर मिलेगी आपको, वह किसी भी कीमत पर सफल होना चाहता है। और ये गुण अगर आपके अंदर है तो आप भी एक ना एक दिन वो सफलता पा लोगे जिसके लिए आज आप इतनी मेहनत कर रहे हो। यदि कोई पीठ पीछे आपकी बुराई कर रहा है तो उसको धन्यवाद देना, क्योंकि वो आपको और ज़्यादा बेहतर बनाने में आपकी मदद कर रहा है। उसी इंसान पर थोड़ा तरस भी खाना कि उसके पास आपकी बुराई करने के सिवाय आपको नीचा दिखाने का कोई और रास्ता नहीं बचा है। उस इंसान से प्रेम भी कर लेना, क्योंकि वह पीठ पीछे केवल आपके बारे में ही बातें करता है। लेकिन उस इंसान पर कभी भरोसा मत करना, क्योंकि वह आपको किसी भी कीमत पर सफल होते नहीं देख सकता। जिंदगी में कभी भी सीखना बंद मत करना, क्योंकि ज़िंदगी कभी सिखाना बंद नहीं करती। लेकिन जिस दिन तुमने खुद से सीखना बंद कर दिया, ज़िंदगी तुम्हें सबक सिखाना चालू कर देगी। और जब ज़िंदगी सबक सिखाती है तो बड़ी तकलीफ होती है। किसी ने क्या खूब कहा है।
अगर पाना है मंजिलों को तो अपने रहनुमा खुद बनो। वो लोग अक्सर भटक जाते हैं रास्ते में जिन्हें कोई सहारा मिल जाता है। नीचे गिरने में और हारने में कोई शर्म की बात नहीं है। असल में शर्म की बात तो तब है जब आप गिरकर फिर से ना उठ सके। अरे क्यों डरते हो दुखी होने से, जीवन का तो प्रारंभ ही हुआ था रोने से। जब ठान लिया है कुछ बड़ा करने का तो पीछे मत हटना सुकून खोने से। अगर कोई आपके लक्ष्य के बारे में सुनकर आपके ऊपर हंसता है तो ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई ऐसा नहीं करता है तो समझ जाना कि आपका लक्ष्य बहुत छोटा है। वीडियो के अंत में बस इतना कहना चाहूँगा, मंजिलों को पाने की चाहत कल भी थी, आज भी है और कल भी रहेगी। जब ऐसा हौसला होगा तुम्हारे अंदर तो जो मंजिल कल पहाड़ बनकर सामने खड़ी थी वह कल तुम्हारे पैरों में दासी बनकर रहेगी। वक्त रुका नहीं और मैं झुका नहीं, गिराती रही मुझे ठोकरे पर मैं कभी रुका नहीं। मैं चलता रहा अकेला अपने हौसले के सहारे और मंजिल आने से पहले कभी थका नहीं। दोस्तों, कभी अगर हौसला टूटने लगे तो खुद को ये बात याद दिला देना कि मुझे नहीं पता मैं कैसे जीतूंगा, मुझे नहीं पता कि मैं कैसे जीतूंगा, पर मुझे इतना ज़रूर पता है कि मैं हारने वालों में से तो नहीं हूँ। ऐसे ही सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़िए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, जो आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा। सुनते रहिए सक्सेस विथ सानू।